सब लोग इससे देखो, उझे एक अजीब अंडा मिला है वाँ, इस तरह का अंडा तो मैंने पहली बार देखा है जिस मानी अंडा दिया है वो परेशान जरूर होगी पर जब तक इस जानवर के बारे में पता नहीं चलेगा, इसकी माँ को टूरना मुश्किल है चिंदानी का अंडे का भई लोग, अपुन जैसा कमाल का खोजी विक्की तुम्हारे लिए ये खोज निकालेगा अपुन लोग को अंडे में से कुछ निकालना पड़ेंगा, फिर पता चलेंगा ये कौन सा जानवर है अरे दोस्तों, इससे देखो, लगता है इंडे में से कुछ निकल रहा है अरे वाँ, ये तो बीबी इगुआना है, ये कितने प्यारी है वाँ, मैंने पहली बार इतनी प्यारी सी चोटी सी इगुआना देखी है ये प्यारी ही नहीं, बल्कि बहुत खूबसूरत प्यारे बच्चे वैसे हमेशा प्यारे ही होते है कितना प्यारा है, जब तक तुम्हारी माने ही मलती, मैं तुम्हारी मा हूँ अब से तुम्हारा नाम बेबे होगा, क्या तुम्हें ये पसंद है? पर अगर लीना इसकी माँ है तो पिता कौन है पिता, तुम लोग और कौन क्या योजना काम कर गई सर अंडे को मेनी फोर्स तक पहुंचा दिया गया है पिलकुल, सब कुछ मेरी योजना के मताबिक हो रहा है अब संभलके रहना मेनी फोर्स इस बार मैं अपना बदला लेकर रहूँगा मेरा अंडा, मेरा बच्चा किसने चुराया मेरे कीमती अंदे को रानी इगवाना थोड़ा सा दसल्ली रखो मैं जानता हूँ, रानी इगवाना के अंडे चुराने की हिमाकत किसने की है तुम कौन हो मेरा नाम डैनी है और कुछ वक्त से मैं तुम्हारा प्रशंसक हूँ जिसमें तुम्हारे अंडे चुराये है वो मिनी फोर्स है मिनी फोर्स? वो ऐसा क्यों करेंगे? ऐसी संभावना है कि वो इसके जरिये तुम्हारी शक्तियों और रुद्बों का फायदा उठा सके तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेनी फोर्स? मुझे चप्पराने उसको पीकाबू अब उनकी बारी, अब उनको करने दो हो सकता है कि इसने डाइपर में सूसू की हो ऐसा हो सकता है, मैं देखता हूँ अब दो खाया उनकी बारी, अब रहा हूँ अइप हाँ रानी इगवाना इंसानी दुनिया में आई हुई है अपने खोए हुए अंडे को ढूनने इगवाना का अंडा? तुम्हें नहीं लगता? बिल्कुल साई, जिस बच्चे की तुम देख भाल कर रहे हो वो रानी का है डैनी ने इस अंडे को चुरा कर तुम्हारे पास भेज दिया है और रानी से जूट बोल दिया है कि तुम लोगों ने उसका अपरण किया है तो क्या इस बच्चे को उसकी अम्मा को देने पार है? सब कुछ ठीक हो जाएगा? मुझे नहीं लगता क्योंकि डैनी ने उसके कान भर दिये है इसलिए रानी किसी पर यकिन नहीं करेगी रानी इगवाना के पास एक खास शक्ती है जिसको उसने 600 साल तक मजबूत किया है वो अपनी छड़ी से बिजली की तेज रफतार से विशक्ती शाली उजा की लहर निकालती है तो मैं उसे अपनी बेगुनाही के लिए राजी करना होगा जिससे तुम डैनी के प्रभाव को कम करके अपने लक्षा तक पहुँच सको सर, येस सर मिनिफोर्स तयार हो तयार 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 कहां है वो अफ़रन करने वाले मिनिफोर्स जल्दी से बाहर आओ और मुझे मेरा प्यारा बच्चा लोटाओ महरानी लगता है बहुत परेशान हो रहे लिए पर आपको अपने गुस्से को शांत करना पड़ेंगा मेरा बच्चा इससे मुझे दो, मेरा बच्चा लीजे बेबे, आखिरकार हमने तुम्हारी मा को ढूर निकाला यह बच्चा यह मेरा ही बच्चा है इसमें कोई दोरा आइने, यह मेरा ही बच्चा है महरानी, गलत मत समझेगा पर हम वो नहीं जो आपके बच्चे को ले गए थे, बल्कि हमने तो उसका पूरा ख्याल रखा. वागई? इसका ख्याल रखा सच में? तुमको लगता है मैं तुम्हारा जूट मान लोंगी? ये जूट नहीं है. शान्त हो जाओ. मुझसे जूट बोले कि हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी? अपुन सच कहा रहा? अपुन लोग ने इसका किड़ डैप नहीं किया. मूर्ख कहीं के? मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूँगी. या! नहीं पेवे, ये खतरनाक है. पेटा, ये खतरनाक है. मा की पास आओ. ये ये इगवाना का पत्थर है. पेव को फरानी इगवाना. मैं ही था जिसने सबसे पहले तुम्हारे अड़े को चुराया है. ये क्या? तुम्हें मुझसे जूच बोला? अब जब क्यों मैंने फोर्स घर गए हैं, तुम हमारे किसी काम के नहीं? मेरे बच्चे, क्या तुम ठीक हो? क्या तुम्हें चोट लगी है? मेरे प्यारे बच्चे, मेरे प्यारे बच्चे, तुम्हें अपने फायदे के लिए एक मा का प्यार इस्तिमाल किये लाए, अब उन तेरे को कभी माफ नहीं करेगा? मेरी शांदार योजना बेकार हो रही है, शर्मना क्यों! जीरोबांट्स, इन बेफकुफ मेनी फोर्स पर हम्ला करो अभी! फोर्सथियार तयार! फोर्सथियार तयार हो! ए यह! फोर्सकंद तयार हो! फोर्स दल्बा तयार हो ठीक है क्या खतम करें भीडू लोग फोर्स धनुष तयार हो आज मैंसे हमेशा के लिए खत्म कर दूँगा हाँ हाँ मैं इस काम के बेहत नस्दीद था हाँ, आज तो मैं पिछाट रहा हूँ पर ये अभी ख़त नहीं हुआ मुझे माफ करना में तुम पर विश्वास नहीं कर पाई तुमने मेरे बच्चे का खयाल रखा इसका एहसान में कभी बुलाने ही पाऊंगी बच्चे, अलविदा, स्वस्थ और मजबूत बने रहना अलविदा, खयाल रखना, अलविदा अलविदा, खयाल मिलेंगे फिर मिलेंगे